नम्सकार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है नीजनी इस तूधी पर मैं हूँ आपके साथ सोंई और आज हमारे साथ सूद्यों में मौझूद है हरी कुपाल शर्माजी आपका बहुत-बहुत स्वागत है राद है राद है आधम जारिंग अचारे जी से कुछ विशेश बात है अचारे जी दिवाली है दिवाली खत्म हो चुकी है हाला कि कई लोगों ने 31 और एक तारिक को भी दिवाली मनाया लेकिन अब ऐसे में जो दिवाली के बाद आता है व इस पर्व को मनाते हैं इस बार यद इस पर्व को बनाने की बात कहें तो यह पर्व का रतेक माज के सुक्लपक्ष की प्रत्पदातिथी को बनाये जाता है इस साल एक नवंबर को साम 6 बज कर 17 मिनिट से प्रत्पदातिथी सुरू होगी और 2 नवंबर को रात 8 बज कर 22 मिनिट तक प्रत्पदा रहेगी इसलिए इस साल 2 नवंबर को गोगधन पूजा का पर्व अनपूट महु की बात करें तो कार्तिक मास में सभी मुझाय प्रदोष काल में की जाती हैं तो गोबर्दन भगवान का भी पूजन प्रदोष काल में आप साम साड़े छे वजे से लेकर आठ बज करके 19 मिनिट तक इस महूर्थ में आप पूजा करते हैं तो आपको बेहज सुप फरों की प् प्रदातिति को कर ब्रजवासियों से गोलगर्दन परवत की पूजा कराई ये भगवान क्रिश्ट की एक ऐसी लीला है जिसमें भगवान क्रिश्टने स्वें का पूजन्सवें किया है यानि कि भगवानक्रिश्टने को अपना स्वरुपरदानु किया इंद्र का bandwidth इस ली दिया ये भगवान की एक ऐसी लीला थी इसमें भगवान ने इंद्र के मान मर्दन करने के लिए गोबर्धन परवत को अपने उंगली पर साथ दिन तक उठा करके रखा और उसके बाद जब इंद्र हार गया तब भगवान कृष्ट ने सभी ब्रजवासियों से कहा कि आज आ गोबर्धन परवत की बजए से ही आपके जहां बारिस होती है आप यह मत सूचिए कि इंद्र की बजए से बारिस होती है क्योंकि इस परवत पर इतना रमणी है इतनी प्रकृति है कि यह बादलों को लेकर के आती है और यही बरसा कराती है यानि कि भगवान प्रकृति पूजा करेंगे, तो सभी जाओ, अपने अपने घर से, जो भी पकवान बना कर के ला सकते हो, वो सभी पकवान बना कर के लाओ, तो ये गोवर्णन परवत, साक्षात उनको ग्रहन करेगा, तो सभी ब्रजवासी गए, उन्होंने बिविन परकार के पकवान बनाए, छप्पन बेंजन बनाकर किलाए कि सभी गोवर्दन परवत क्योंकि गोवर्दन परवत को भगवान किस्ट ने अपना सुरूप दे दिया था तो जैसे जैसे गोवर्दन परवत के निकट सभी अपनी मुझनों को ला रहे थे पदार्थों को ला रहे थे गोवर्दन परवत उनको घ्र तो भगवान ने कहा कि देखिए ये कलियुक में साक्षा देव हैं यही आपकी रख्षा करेंगे तो भगवान ने प्रकरति पूजा पश्व पूजा का संदेश इस लीला के माध्यम से दिया इसलिए हम कार्तिक मास की सुक्ल पक्ष की प्रतवतातिति को गोवर्धन पूजा का पर्व मनाते हैं अब यह पूजा विधी की बात करें तो पूजा विधी क्या है कि आप सुर्योदे से पहले इश्णान करें ब्रत संकल पलेकर ही पूजा करें आप प्रति दिन पूरे दिन हरिनाम संकीरतन करते हुए सात्विक भोजन ग्रहन करते हुए फल ग्रहन करते ह हुए पूरा दिन व्यतीत करें और साम के समय जो हमने महूर्थ बताया साड़े छह वजे से आठ बचकर उन्नीस मिनिट इसमें अपने घर के आगन में गाय के गोवर से गोवर्धन भगवान की प्रतीक आत्मक मूर्ती इस्थापित करिए उस मूर्ती के साथ गोवर्धन भगवान की के साथ कुछ ब्रजवासी कुछ गाय ये भी बनाईए और साम के समय इनको बड़ा अच्छा स्रंगार दीजिए खील, बतासे, फूल लगा करके इनको स्रंगार का सुरूब दीजिए और सपरवार साम के समय इनका पूजन कीजिए इनका गंगाजल से अविशेक करिए इनका दूद से अविशेक करिए इनको दूद अर्पित करिए, दूद से बने पदारतों का भूग लगाईए, जो आपने अपने घर में आज अनुकूट का प्रसाद बनाया है, उन सभी बस्तूओं का यहां पर साम के समय भूग लगाईए, और इनकी आरती कीजिए, आरती के बाद सास्टांग प्रणाम और गल्तियों के लिए छमा याचना कीजिए, उस समय के लिए सभी परिजन वहां बेट करके हरिनाम संकीरतन करें, भगवान किष्ण की लीलाओं का गुणदान करें, महा मंत्र का आनंद लें, तो यह पूजा की सरल विदी है, सास्त्र कहते हैं, और भगवान किष्ण ने कहा, कि जो लोग कलियोग में गोवर्धन भगवान की पूजा करेंगे, उनकी परिक्रमा करेंगे, तो उनको सभी सुखों की प्राप्ती होगी, उनके सभी पापकर्ब नश्ट होंगे, और अंत समय पर वो वो व्यक्ति मेरे गोवर्धन धाम में इस्थान प्राप्त तो सास्त्रों में गोवर्धन पूजा की बहुत महमा बताएगी इस पूजा से सभी मनुरत पूर्ण होते हैं तो फिल्हाल यह थी जो बाते जो दर्शक जानना चाहते थे तो जो भी गोवर्धन पूजा करने जा रहा है वो इन खास बातों का जरूर ध्यान रखे फिल्हाल इस खबर में अभी के लिए इतना ही आपको मारा वीडियो कैसा लगा हमें आप कमेंट करकी जरूर बताएग और हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले